नमस्कार दोस्तों, रामकला दोस्तों, pratapgarh blogs चैनल में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों हम बात करूंगा लक्ष्मी वरुणा टी-59 सरसों के बारे में। हमने दोस्तों आप देख पाएंगे सरसों की बुआई किया था लक्ष्मी वरुणा टी-59। आज हम इसके बारे में बताऊंगा कि ये कितना दिन हो चुका है और कितने दिन में पक करके तैयार हो जाती है। सब कुछ दोस्तों इसमें आपको बताया जाएगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ऐसा ही वीडियो देखना पसंद करते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारा हर वीडियो आपको मिलता रहे। आपके मन में कोई सवाल या सुझाव रह जाता है नीचे कमेंट ज़रूर करें। अगर दोस्तों हम बात करते हैं लक्ष्मी वरुणा टी-59 सरसों सीड्स जो है काफ़ी बढ़िया सीड्स माना गया है और पैदावार में भी काफ़ी बढ़िया होता है। और इसकी फलियां आप देख पा रहे होंगे कितना बेहतरीन तरीके से फलियां लग चुकी हैं। और अभी अगर हम बात करते हैं कितना दिन हुआ है तो ये दोस्तों आज लगभग इसे इकहत्तर दिन हो चुका है। इकहत्तर दिन पे आप देख पाएंगे किस तरह से इसमें ग्रोथ देखने को मिला, मिल रहा है और किस तरह से फलियां भरी हुई हैं। और पिछले भी हमने बार वीडियो बनाया था जब इसमें खाद पानी वगैरह दिया जा रहा था, तभी हमने इसका वीडियो बनाकर आपको भेजा था चैनल पर। तो आप लोगों नहीं देखें तो उस वीडियो को भी हम इस वीडियो के लास्ट में लगा दूंगा, उसको देख लीजिएगा। और इसमें दोस्तों काफ़ी बढ़िया जो है फलियां देखने को मिल रही हैं, जो कि मोटी फलियां दिख रही हैं और काफ़ी बेहतरीन हैं। अगर हम बात करते हैं पैदावार की तो ये दोस्तों कितने दिन में पूरी तरह से पक जाती है। अगर हम ये देखें कि पकने की जहाँ तक बात आती है तो ये लगभग 120 दिन या 122 दिन के अंतराल में पक जाती हैं और पूरी तरह से पक करके तैयार हो जाती है। और जो भी हमारे किसान भाई हैं वो कौन से सीड्स का जो है चयन करते हैं, बुआई करते हैं, नीचे कमेंट ज़रूर करें। और इसमें जो है अभी, अ, 70 दिन हो चुका है, यानी अभी 71 दिन हो चुका है। अभी लगभग इसे, अ, 120 दिन माना जाता है कि 120 दिन में जो है ये पूरी तरह से पक करके तैयार हो जाती है, यानी अभी 49 दिन और लगेंगे इसे पकने में। तो ये पक जाएगी। पकने के बाद दोस्तों हम इसको आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से इसमें फलियां कितनी मोटी हो। अभी तो 71 दिन में इस तरह की फलियां दिखाई दे रही हैं। जब ये पूरा तो पूरी तरह से इसको हो जाएगा 120 दिन, तब इसमें देखने को मिलेगा कितनी ज़बरदस्त फलियां होंगी, कितनी मोटी होंगी और मोटा दाना भी होगा। और इसमें क्या है, तेल भी ज़्यादा पैदावार होता है और मोटी फलियां होने की वजह से मोटे दाने होते हैं। जब मोटे दाने होते हैं तो इसमें क्या है, वज़न भी ज़्यादा पकड़ता है। तो आप लोग भी दोस्तों अगर लक्ष्मी वरुणा टी-59 सरसों की बुआई करना चाहते हैं तो आप लोग भी इसकी बुआई कर सकते हैं। इसमें पैदावार बढ़िया है और रोग प्रतिरोधक क्षमता भी इसके अंदर अच्छी है। किसी प्रकार का भी रोग भी नहीं लगा हुआ है, जो कि लगातार बारिश भी हुआ था लगभग तीन से चार दिन, पाँच दिन तक जो है, फिर भी आप देख पाएंगे काफ़ी बेहतरीन है और काफ़ी बढ़िया है। रोग प्रतिरोधक क्षमता भी इसके अंदर अच्छा है। तो इसमें अभी तक कोई रोग नहीं लगा है। फिर नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों हम दिखाऊंगा जब पक करके तैयार पूरी तरह से हो जाएगी तब। Thank दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए। वीडियो को लाइक ज़रूर करें।